शिवपुरी के बाजार से मिट्टी के गणेश गायब हो गए हैं। पीओपी की मूर्तियों की भरमार रही। आज घर घर में गणेश जी विराजेंगे। वहीं इस बार इको फ्रेंडली यानी मिट्टी के भगवान गणेश बाजार से गायब हैं। उनकी जगह पीओपी में ले ली है। पर्यावरण के अनुकूल न होकर पानी में विसर्जन होने के बाद गलते तक नहीं। जिला प्रशासन इस बार नींद में ही रह गया और गणेश चतुर्थी आ गई। हम आपको बता दें कि मिट्टी के गणेश जी आपको मिल जाएंगे, लेकिन ढूंढने के बाद और कुछ ज़्यादा दाम देकर मिल सकेंगे। आपको बता दें कि फिजिकल क्षेत्र से गणेश जी की मूर्तियां बनाई जाती है। वहीं पिछली बार काफी खतरनाक वायरस के चलते मूर्तियां बनाई नहीं गई थी। वहीं इस बार शासन प्रशासन की गाइडलाइन को देखते हुए मूर्तियों का कद चार फीट रह गया है। वहीं आपको बता दें कि शासन प्रशासन द्वारा व्यवस्था भी की गई है, जहां बड़े वाहनों को मुख्य बाजार में अंदर नहीं जाने दे रहे हैं, बल्कि अंदर से हाथ ठेला पर रखकर गणेश जी को अपने निजी वाहन में बाहर तक रखने की व्यवस्था कोरोना के चलते इस बार की गई है। वहीं मूर्तियां बनाने और उसके दाम में भी काफी कमी देखने को मिली है। शिवपुरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट।
सर, ये बैरिकेडिंग करके जो व्यवस्था की गई है सर, किस प्रकार की क्या व्यवस्था की गई है?
नहीं, इस बैरिकेडिंग में बस इतना सा है कि अंदर जो रश हो जाता था उसको हम लोग यहीं पे स्टे करवा देते हैं और यहाँ से फिर अपने ये जो ठेले वगैरह रहते हैं उनसे बोल दिया है कि उनसे ट्रैवल करके आप लेके आ जाइए, इसलिए व्यवस्था ख़राब नहीं होगी। अंदर जाके ये और डीजे वगैरह भी सब बंद ही है।
है।
मेरा नाम अमन धाकड़ है।
अच्छा, आज अ, हम देख रहे हैं कि बहुत ही यूनिक तरह की गणेश जी आप लोगों ने यहाँ पे पंडल लगाया, तो क्या कहेंगे इस बारे में?
इसके बारे में मैं कहूँगा कि ये प्योर मिट्टी के गणेश जी हैं जो कि शहर में कहीं नहीं मिल रहे और इनका विसर्जन अपन घर पर कर सकते हैं। हमने जो इन पर पेंट किया है वो भी प्योर मिट्टी का ही किया है, जो गेरुआ रेड सॉइल रहती है उसका ही अपन ने पेंट किया है। और इनका घर पर विसर्जन करने के बाद ये हंड्रेड परसेंट डिसॉल्वेबल हो जाएंगे पानी के ही अंदर। और हमने एक प्लांट दिया है साथ में, वो प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगा।
क्या रेट रखी है आपने?
हमने इसकी रेट रखी है छोटे वाले पीस की टू फिफ्टी, जो जिसकी साइज है ट्वेल्व इंच, और फिफ्टीन इंच वाले की रखी है थ्री हंड्रेड।
तो क्या एक मैसेज देना चाहते हो आप इस चीज़ को दिखाकर?
हाँ, हम मैसेज देना चाहते हैं कि अभी अपन क्या है, पीओपी की मूर्तियाँ लेते हैं या कहीं भी कहीं भी तालाबों में ऐसे विसर्जित कर देते हैं, वो पानी के अंदर घुल नहीं पाती, तो ऐसे ही डली रहती हैं गंदगी में। अपना क्या है, घर पर परिवार के साथ एक साथ अपन विसर्जित कर सकते हैं, तो मतलब अपनी घर पे ही मूर्ति रहेगी और उसका हर साल का अपने एक यादगार पल रहेगा कि हमने इस साल ये मूर्ति का ये वाला ट्री है प्लांट, जो ट्री में कन्वर्ट हो जाएगा।
इसके साथ आप क्या और दे रहे हो?
हाँ, इसके साथ हम एक माला दे रहे हैं और एक पौधा दे रहे हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।